तस्मिन् सति श्वास प्रश्वासयो गतिविच्छेदः प्राणायामः। पतंजलि योग सूत्र में उनपचासवा यह फॉर्मूला है साधन पाद में। तस्मिन् सति श्वास प्रश्वासयो गतिविच्छेदः प्राणायामः। मतलब क्या कि हम जब सांस लेते हैं, सांस छोड़ते हैं, ये एक गति होती है। इस गति को तोड़ना, और कैसे तोड़ना है, धीरे धीरे कम करके इस गति को पूरी तरह शांत करना, यानी मरना नहीं है, जिंदा रह के इस गति को कंप्लीटली धीरे धीरे स्टॉप करना है, जिसके कारण इवन आपका हार्ट भी रुक जाए और जब आप सांस लेंगे तो फिर से हार्ट शुरू हो जाए। यह एक्चुअली पतंजलि ने अपने सूत्र में बताया है। तस्मिन् सति श्वास प्रश्वासयो गतिविच्छेदः प्राणायामः। जब हम सांस लेते हैं तो हमारा ऑक्सीजन अपने लंग्स में एक्सचेंज होता है और कार्बन डाइऑक्साइड अपने ब्लड में से लंग्स में आता है और लंग्स से बाहर आता है। लेकिन जब हम प्राणायाम की शुरुआत करते हैं तब धीरे-धीरे हम अपना श्वास रोकते हैं और धीरे-धीरे छोड़ते हैं। एक वक्त ऐसा आता है कि हमें हमारे शरीर को कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा जो भी शरीर में उत्पन्न होती है उसकी आदत हो जाती है और हमारा जो मेटाबॉलिज्म है वो अपनी एनर्जी मेंटेन करने के लिए चलते रहता है। लेकिन श्वास प्रश्वास नहीं होता, इसलिए एनर्जी बहुत कम लगता है और इवन हार्ट को भी पंप करने की ज़रूरत नहीं रहती है। और ये इतना डीप फार्मूला पतंजलि ने अपने साधन पाद में उन पचासवें सूत्रों में फार्मूला बताया है, तस्मिन् सति श्वास प्रश्वासयो गतिविच्छेदः प्राणायामः।